हेलो दोस्तों स्वागताब का SBG चैनल में तो दोस्तों आज किस पीडियों डिस्कस करेंगे BAD, MAD, BAD, MPAD, BAD, MAD, BA, BA, BAC, BAD के थर्ड राउंड के न्यूट अन्टेबल के बारे में जी हैं दोस्तों थर्ड राउंड के न्यूट अन्टेबल भी आज चुका है जैसा कि आप स्क्रीन स्वाड में देख पा रहे हैं यानि कि थर्ड राउंड के लिए के एडमीशन सेडूर जारी कर दिया गया है क्या एडमीशन सेडूर रहने वाला है और कब से कब तक आप एडमीशन होगा थर्ड राउंड में पस राउंड कंप्रीट हो चुका है सेकंड राउंड भी कंप्रीट हो चुका है अब थर्ड राउंड रिस्टाट हो चुका है थर्ड राउंड में कब से कब तक एडमीशन सेडूर रहने वाला है सब कुछ इस वीडियो के मादम से देखने भाले हैं तो जो भी चैनल पर यह विजिट करने रुक्ष्ट करूँगा चैनल को जानदा जानदा सस्क्राइब कर लेना है ऐसे ही जानकाली पाने के लिए चोटी सी रुक्ष्ट करूँगा अगर आपको कोई डाउट होता है इस्टाग्रम पर पॉलो कर लेजी इस्टाग्रम का लिंक आपको डिस्टाग्र बॉक्स में मिल लेगा तो जानदा जानदा इस्टाग्रम पर पॉलो कर लेगा तो चलिए दोसरे वीडियो कर लेते हैं शुरू करनी है यानि थर्ट राउंड के बारे में आपको सब कुछ इस वीडियो के मादब से बताने बाला हूँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं और इसके बाद में अगर हम BPA और NPA के स्टुडिन्स की बात करना उनके लिए पिटनेस और प्रोफिसिंसी जो टेस्ट होता है वो रखा गया था 15 सितमबर से लेकर 21 सितमबर के बीच में रखा गया था अब इसके बाद में क्या हुआ था दोस्तों इसके बाद में क्या होता ह कि जाती है जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा गया है 19 नंबर के पॉइंट में लिखा गया है समेकित मेरिट सूची का प्रकासन का मतलब क्या होता है दोस्तों मैं आपको होता है जो कि आपको वीडियो के मादम से पहले भी बता चुका हूँ तो दोस्तों बात कर लेते हैं समेकित मेरिट सूची का मतलब होता है दोस्तों मेरिट लिस्ट आना यानि कि अभी मेरिट लिस्ट आती है आपकी पोजिशन साथी आपकी रेंक आती है आपको किस रेंक पर मेरिट किया गया है अपको कोई भी कॉले अलोट नहीं किया जाता है क कॉलिज का नाम नहीं बताया जाता है कि आपको कौन सा कॉले मिला है ऐसा कुछ भी नहीं बताया जाता है उनले रेंक आती है कि कौन सी रेंक मिलिया आपको और आपके कॉलिज का नाम नहीं आता है रेंक आ जाती है आपकी परसेंटेज आ जा जादे कितनी परसेंटेज से ऐसाइट उसपा यहां हो ap कब लोट किया जाएगा तो घम यह लेकैने क्या अनुसारियागा conect आब कि मतलब हुता है आपको कॉलिज का नाम बतादिया जाएगा कि 답 science that वगरा आपको seat confirm कर दी जाएगे कोई कोई सीट मिली है साथ ही आपको किस कॉले में कोई सीट मिली गए तो यह आएगी हमारी 26 सितंबर कब आएगा 26 सितंबर सन्नी बार को आ जाएगा आज only marry list आईए और 26 सितंबर को हमारी क्या आ जाएगे गरा आजाएगे 26 सितंबर को हमारी आललर्ट में लेटर जारी कर दिये जाएगे अब दोस्तों इसके بعدौद में क्या को चब आपका अललोट में लेटर जारी हो जाएगा इसके बाद में आपको क्या करना होगा आपंडिन महाथ जाले में जो भी आपको महाबिद जाल गया जो भी आपको अलोट किया जाएगा उस कॉल्ब में प्रभेश है तो सुल्क बुकतान की रसित यानि के प्रभेश करने के लिए एड्मिचन लेने के लिए हमको सुल्क यानिग के पेमेंट करना होगा और T.C. migration प्रिस्तुत करना होगा है यानि कि हम वो जो सुल्क बुक्तान करना है साथ ही आपको TCA जो migration होता है वो कॉले में जाका submit करना होगा यानि कि हम कह सकते हैं documents को submit करना होगा साथ ही piece की slip अब तोसरों बात करेंगे piece कैसे submit होगी तो piece submit होगी आपकी online जो कि 26 सतंबर से लेकर आपको 30 सतंबर के बीच में आप अपनी piece है वो submit कर पाएंगे तो इस तरह से आपको पूरा process अपना ना होगा 24 सतंबर को आपका लॉट में लेटर आएगा और आपके मेरे लिस्ट को चेक कर लिजे मैंने link वीडियो के description में डाल दिया है उस वीडियो को देखने के बाद उस सारे डाउट है जो कि आपके clear हो जाएंगी कि आपके मेरे लिस्ट में नाम आया है या नहीं और 20 सतंबर का बेट कीजिए उसमें आपको college का नाम भी बता दिया जाएगा तो यह थी third round के पूरी process अच्छी समझ में आगई होगी third round यानि कि BA, BA, C, BA, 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 MN इस इन courses के लिए third round के मेरे का पूरा process आपको complete हो गया होगा अगर आपको third round से समझें अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो comment करें Instagram पर follow नहीं के तो Instagram पर follow कर लेजिए कोई भी डाउट होता है तो comment करके जरूब बता हैं इस वीडियो को जानदा जानदा share कर देना तो दूसरे वीडियो को इंपर करते हैं समाप मिलते हैं इस वीडियो के साथ तब तक लिए बाई